हेलो फैमिली, Radhe Radhe. मैं आ गई एक और नई रेसिपी के साथ जिसे बोलते हैं आलू की थीचवानी। तो सबसे पहले हमें चाहिए कुछ छोटे छोटे आलू जिनका साइज़ छोटा हो। फिर उसके बाद हम इसको थेच देंगे, जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है थिचवानी। इसमें आप सारी फ्रस्ट्रेशंस निकाल सकते हैं अपनी। आलू को थेच के हमने कर दिया है तैयार। थेच मतलब इसको कूट के। अब हमें निकालना है फ्रिज से एक टमाटर और टमाटर को कर देना है छोटे छोटे टुकड़ों में विभाजित। कटे हुए टमाटर को रख देंगे साइड और गैस पे रखेंगे कढ़ाई। गैस के कान को खींचते हुए उस पर लगा देंगे हम आग। उसके बाद डालेंगे कढ़ाई पे मस्टर्ड ऑयल और डाल देंगे उसमें दो तेज पत्ते। तेज पत्ते जब गर्म हो जाएंगे उसके बाद उसमें डाल देंगे हम टमाटर। टमाटर को हम तेल में अच्छे से फ्राई कर लेंगे और उसके बाद उसमें हम मसाले ऐड करेंगे। मसालों में सबसे पहले मैं डालूँगी नमक, जो कि स्वाद अनुसार डलेगा, और उसके बाद बाकी सारे मसाले। सारे मसाले डालने के बाद हम अच्छे से मिक्स कर देंगे इसे और थोड़ी देर पकने के बाद हम इसमें डालेंगे तीन टेबलस्पून आटा। आटे को आप पहले स्टार्टिंग में भी भून के अलग साइड निकाल सकते हैं, लेकिन मैंने इसे इसी में डाला। अब हम इसको थोड़ी देर अच्छे से पकने देंगे। जब मसाला अच्छे से पक जाए तो उसमें हम डाल देंगे ऊपर से हमारे थेचे हुए आलू और अच्छे से मिक्स कर देंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद ऊपर से कर देंगे पानी की बरसात और उसके बाद थोड़ा और एक्स्ट्रा पानी ऐड करेंगे और उसके बाद इसे ढक्कन बंद करके रख देंगे थोड़ी देर पकने के लिए। और तैयार हो चुकी है हमारी गर्मा गर्म स्वादिष्ट आलू की थीचवानी। पहाड़ी लोग इसे बहुत अच्छे से जानते होंगे। थोड़ा एक्स्ट्रा एडिंग कर देते हैं, ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा धनिया और गर्मा गर्म चावल के साथ हम इसे खाएंगे। तो जब तक हम इसे खाते हैं तब तक आप वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि किस किस के वहाँ ये आलू की थीचवाड़ी बनती है और किस किस को ये पसंद है। पहाड़ी लोगों को तो ये पता होगी, लेकिन नॉन पहाड़ी लोग जो भी है वो देख के ही आनंद लीजिए। तो हम खाते हैं तब तक आलू की थीचवाड़ी। आप लोग मेरी वीडियो को करें ज़्यादा से ज़्यादा शेयर।